Angel One ने अपने क्यू वन के नंबर्स को पब्लिश कर दिया है। देखते हैं इनके नंबर्स कैसे आए हैं। इसके लिए हम कंपनी के कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को देखने वाले। आपको जो भी नंबर्स देखने को मिल रहे हैं वो मिलियंस में हैं। मैं आपको इसको करोड़ में कन्वर्ट करके बताऊंगा। कंपनी की टोटल इनकम जहां पे लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर में कंपनी की इनकम लगभग आठ सौ दस करोड़ की थी, वो इस क्वार्टर में बढ़कर एक हज़ार चार सौ दस करोड़ की हो गई है। मतलब यहाँ पे वाई वाई बेसिस पे आपको इनकम में ज़बरदस्त एक तरह से ग्रोथ देखने को मिली है। अगर हम इसको क्यू क्यू बेसिस पे देखें तो लास्ट क्वार्टर में कंपनी की जो टोटल इनकम थी वो लगभग एक हज़ार तीन सौ अट्ठावन करोड़ की थी। मतलब क्यू क्यू बेसिस और वाई वाई बेसिस दोनों में आपको इनकम में ग्रोथ देखने को मिल रही है। कंपनी के एक्सपेंस जहां पे लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर में कंपनी के टोटल खर्चे लगभग पाँच सौ चौदह करोड़ के थे, वो इस क्वार्टर में बढ़कर एक हज़ार तेरह करोड़ के हो गए हैं। मतलब कंपनी की इनकम तो बढ़ी है, बट यहाँ पे खर्चे भी बढ़ते हुए दिखाई दिए हैं। कंपनी का अगर नेट प्रॉफिट के बारे में बात करें, जहाँ पे लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर में कंपनी का नेट प्रॉफिट लगभग दो सौ इक्कीस करोड़ का था, वो इस क्वार्टर में बढ़कर दो सौ बानवे करोड़ का हो गया। मतलब यहाँ पे वाई वाई बेसिस पे लगभग सेवन से एट परसेंट का जंप देखने को मिल रहा है नेट प्रॉफिट के अंदर। अगर हम इसको क्यू क्यू बेसिस पे देखें तो लास्ट क्वार्टर में कंपनी का नेट प्रॉफिट था वो लगभग तीन सौ चालीस करोड़ का था। मतलब यहाँ पे क्यू क्यू बेसिस पे लगभग टेन परसेंट का आपको ड्रॉप देखने को मिला है और वाई वाई बेसिस पे आपको सेवन से एट परसेंट का ग्रोथ देखने को मिली है। तो कुल मिला के अगर क्यू क्यू बेसिस पे देख, देखते हैं तो ये इसके नंबर्स थोड़े से वीक देखने को मिल रहे हैं। कंपनी का ई पी एस भी सेम वे में दिख रहा है आपको, जहाँ पे लास्ट ईयर के सेम क्वार्टर में कंपनी का E P S twenty six point three eight हुआ करता था, वो इस क्वार्टर में thirty two point five five हो गया है। मतलब वाई वाई बेसिस पे ई पी एस में भी ग्रोथ है, बट क्यू क्यू बेसिस पे आपको ड्रॉप देखने को मिल रहा है ई पी एस के अंदर भी। तो यही थे Angel One के क्यू वन के नंबर्स। Thank you.